तो हेलो गाइस स्वागते आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में जैसे कि दोस्तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे दोस्तो आप अपने इस्टागाम पर without story मतलब कि बिना story लगाए कैसे आप अपने इस्टागाम पर highlight कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो को दोस्तो लास्त तक जो से देख लिजेगा जिससे दोस्तो आप भी अपने इस्टागाम पर बिना story लगाए highlight कर पाएंगे तो guys क्या करना है simply अपने इस्टागाम आपको open करना है यहाँ पर open करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर आपको अपने profile पर click कर लेना है और दोस्तो आपको यहाँ पर highlight करना है तो किस तरह के से अपने इस्टागाम पर highlight कर सकते हैं उसके लिए दोस्तो आपको क्या करना होगा सबसे पहले कुछ setting करना होगा जिससे दोस्तों वहाँ पर अपना highlight यहाँ पर लगा सकते हैं बिना story लगाए उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर आपको three dot का option मिल जाता है उपर यहाँ पर आपको click कर लेना है इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है नीचे की तरफ आन और यहां पर आपको एक option मिल जाएगा hide story and live का आपको इस पर click कर लेना है जैसे यहां पर click कर लेते हैं तो यहां पर आपको ऊपर की तरफ यहां पर देखने को मिल जाएगा आपको इस पर click कर लेना है यहां पर click करने के बाद दोस्तों यहां पर आपके जितने भी followers होंगे मतलब कि दोस्त आपने जितने को भी यहाँ पर आपने यहाँ पर फोलो किया होगा वो सारा यहाँ पर दिख जाता है तो आपको क्या करना है दोस्तो यहाँ आपको सभी को यहाँ पर टिक कर लेना है जितने भी आपने यहाँ पर फोलो कर रखा है तो यहाँ पर आपको सभी को यहाँ पर एक एक करके तो यहाँ पर टिक कर देना है जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख परेंगे इस तरीके से आपको सभी में जितने भी यहाँ पर आपका यहाँ पर फोलोगर्स देख रहे हैं यह सभी को यहाँ पर आपको टिक कर लेना है त अब यहांपर आपको back ओना है अब यहांपर आपको क्या करना है दोस्तों यहांपर आपको एक option मिल लैता है account privacy का आपको इस पर click कर लेना है और यहाँपर आपने account को private कर लेना है जिससे दोस्तों अब अपने instagram पर कोई भी यहांपर story को लगाएंगे अब दोस्तों आप बात करेंगे कि बिना स्टोरी लगा कैसे हाइलाइट करना है वही दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो को जोरी से लास्तिक जोरी से देखिएगा जिससे दोस्तों आपको कोई भी स्टोरी भी नहीं देखेगा और highlight भी लगा पाएंगे वो मैं आपको पूरा तरीका बताने वाला हूँ तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर आपको इस पर click करना है अपने home पर और यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपने story पर click कर लेना है किलिक करने के बाद दोस्तों कोई भी story को यहाँ पर जिस भी photo को यहाँ पर आपने highlight करना चाहते है उससे आपको यहाँ पर select कर लेना है तो simply दोस्तों मैं कोई भी एक photo पर click कर लेता हूँ तो guys यहाँ पर select करने के बाद तो मुझे दोस्तों इस photo को highlight करना है तो कैसे कर सकता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है नीचे यहाँ पर your story का option होगा इस पर click कर लेना है click करने के बाद दोस्तों share story पर click कर लेना है यहाँ पर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो story है तोस्ते चैनel को जो सस्क्राइब कर लिजेगा तो कैज यहां पर हमारा स्टोरी देखने को मिल जाता है तो नीचे यह पर आपको है lite को option होलगा तो दोस्ते simply क्या करना है यहां पर आपको आप्याइट वाले option पर क्लिक कर लेना है जैसे यहां पर क्लिक करते हैं यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर highlight में जो लिखना है वो लिख लेना है तो यहाँ पर मैं अपने नाम लिख लेता हूँ दोस्तों यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर add पर click करेंगे तो यहाँ पर देख पारेंगे view on profile इस पर मैं click करता हूँ तो यहाँ पर हमारा जो भी हा कर दिखाया हूँ इस तरीके से यहां पर अपने लगा सकते हैं अब दोस्तों बहुत लोग यहांपर बॉलिगे कि आपने बीना इस्टोडे लगाए जानी कि आप को सकते हैं तो दोस्तों हमने सबसे पहले क्या किया अपने इस्टो Քर करने के लिए वो setting हमने hide कर दिया जिससे दोस्तों हमारा story कोई भी नहीं देख पाएगा दूसरा दोस्तों हमने क्या किया कि अपने account को यहां पर private कर लिया जिससे दोस्तों हमारा कोई भी भी बारी जो भी विना followers है वो भी हमारे यहां पर story नहीं देख पाएगा अब दोस्तों क्या होगा कि आपको यहां पर यह स्टोडी को 24 घंटे तक यहां पर आपको रहने देना है क्योंकि दोस्तों 24 घंटे पहले अपने इस्टोडी को डिलीट कर लेंगे तो यहां से आपका जो हाइलाइट है यह भी यहां से डिलीट हो जाएगा इसलिए दोस्तों आप को 24 गंते तक प्राइबेट रखना है और 24 घंटे तक दोस्टों आपने जो भी हाइड किया हुआ हूए उसको इस्तोरी को हाइड रखना है और आप 24 घंटे तक आपका यह वीडियो को लाइक करना साधी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले